इस दुनिया में ऐसे बहुत सी जगाए है जहाँ पर अगर पास्ट में कोई भी प्यानोर्मा इंसिदेंट होता है तो उसके जो असर होता है वो आप फ्यूचर में भी देख सकते हो तो ऐसी कुछ कहानी है यूपी के मोजिला के ब्लॉक 15 को लेकर जो एक बहुत ही पुरा ना खंडर की तरह दिखने वाला एक होस्पिटल है और अगर आप इसका आउटसाइड लूग देखो तो आप देखे सकते हो कि एक हांटेट प्लेस का जो टिपिकल सब भीव होता है वो कोई आ जाएगा और तुझे मार देगा वहां पर रात में ना जाने कैसे चीखने चिलने की आवाजे आती है और अगर कोई रात में गुजरने के दौरान वहां पर फस जाए तो यहीं एक्सपेट करता है कि जल्दी से यह सुबह हो जाए सिर्प रात में ही नहीं दिन में भी बहुत से लोगहां से जाने से भी ज्याड़ा subjective है और वहा लोगों को ऐसा फिल होता है कि वो सुंसार में एक चलता फिटा हस्पताल है पर जब वहाँ पर अंदेरा होता है तो वहाँ के लोग उस जगा को एक दम सुसान छोड़ देते हैं और अगर जाना ही है तो 10 से 15 लोगों का एक ग्रूप बनाके जाते है और वहाँ से जब भी कोई गुजरता है तो वहाँ से जोर से चिखने चिलाने की आवासे आती है केदार और वह 75 साल के है उनकी हिसाब से ओंस अपने टाइम हस्पताल के लोगों के हिल्प करने के लिए ही ये बना था बट एक दिन वहाँ पर दो ग्रूप की बहुत जोर से लड़ाई हो गए और एक ग्रूप में मर बहुत ही बुरी तरह से घायल हो गया और जब उसे इस हॉस्पिटल में लाया गया तो उसका ट्रीट्मेंट अच्छी तरह से नहीं हुआ और वह जिस तरह का इंसान था और जब उसके अकाल मित्तु हुई तो उसके हिसाब से उसकी आत्मा को मुक्ति नहीं हुई अगर आप किसी भी वेबसेट पे इस हॉंटेड मौजिला के सर्च मारते हो तो आपको बहुत सारा डेटा मिल जाएगा इसके बारे में और जब वह इंसान गुजर गया तो भी उसके बेट से बचाओ बचाओ चिलने की आवास आने लगी है जैसे वह अपने आपको सेफ करने की कोशिश कर रहा है कुछ दिन तो ये ठीक ही चल रहा था पर उसके कुछ दिन बात से हॉंटेड चीज वोना शुरू हो गे डॉक्टर रात में जब अपने शिप्ट करके जा रहे थे तो उसके बार दर्वजा अपने आप फुल गया और अजीब ताया से हॉस्पिटल के सारे चीज तूटने फूटने लगे और तब इससे लेकर आज तक इस हॉस्पिटल को सबसे ज्यादा हॉंटेड हॉस्पिटल के पास मेरे बेल नोटिफिकेशन को भी औल पर ज़रू से सेट कर देना ताकि तुम्हें ऐसे ही बहुत से पैरनॉर्मर और मिस्ट्रियल्स स्टोरीज को मिल सके तो मिलते हैं अगली पैरनॉर्मर स्टोरीज को लेकर गुडबाई